राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद के विद्यालय पूर्व एवं प्रारंभिक शिक्षा विभाग द्वारा प्रस्तुत है। ध्वनि कार्यक्रमों की श्रृंखला के अंतर्गत प्रशिक्षणार्थी अध्यापकों के शिक्षण हेतु कार्यक्रम।
Teen Se Chheh साल के बच्चों में भाषा का विकास।
क्या बात है? आप लोग बातों में इतने मगन हैं कि मेरे आने की आहट भी सुनाई नहीं दी।
अरे अरे नमस्ते दीदी नमस्ते।
नमस्ते नमस्ते।
हम अपनी ही बातों में इतने व्यस्त थे कि हमने आपको आते नहीं देखा दीदी।
अच्छा अच्छा। आज हमें बच्चों में भाषा विकास पर चर्चा करनी है और आप लोग अपना ही भाषाई कौशल बढ़ाने में लग गए।
हम्म।
अच्छा तो चलो आज भाषा के विषय पर चर्चा करने से पहले एक छोटा सा खेल खेलते हैं।
ठीक है।
हाँ दीदी।
अच्छा हाँ।
ठीक है? सब लोग आँखें बंद करके कुछ सोचो।
हम्म।
अच्छा।
अच्छा अब आँखें खोलिए। जुबैदा आप बताइए आपने क्या सोचा?
दीदी मैं सोच रही थी कि आप ये क्रिया क्यों करा रही होंगी?
अच्छा मंजू आप क्या सोच रही थी?
दीदी मैं सोच रही थी कि मेरे परिवार के लोग इस समय क्या कर रहे होंगे।
अच्छा इसी तरह आप सब कुछ ना कुछ सोच रहे थे है ना?
जी।
अब ये बताइए सोचते समय आप किसके माध्यम से सोच रहे थे? चित्रों के शब्दों के या भावनाओं के?
दीदी जब हम सोचते हैं तो शब्दों में ही तो सोचते हैं।
हम्म बिल्कुल ठीक। क्या सभी शब्दों में सोच रहे थे?
लेकिन दीदी जब मैं सोच रही थी तब मेरे मन में कुछ छवियाँ भी थीं।
हाँ मधु उन छवियों को भी तो सोचते समय आपने शब्दों में बदला होगा।
हाँ दीदी वो तो है।
अच्छा ये जो हमने क्रिया की इसका तात्पर्य ये निकला कि भाषा हमारे जीवन में कितना महत्व रखती है।
हम्म।
चलो एक मिनट को मान लो कि हमारे जीवन में भाषा न होती तो क्या होता?
अ, तो हमें सोचने में परेशानी होती।
हम्म
तब तो हम एक दूसरे के विचार भी ना जान पाते दीदी।
बिल्कुल।
क्यों दीदी? ऐसा तो नहीं है। हम अपने हाव भाव से और इशारों से तो बहुत कुछ समझा देते हैं।
अच्छा चलो करके देखते हैं। हम्म एक खेल खेलते हैं।
हाँ।
अच्छा।
एक लड़की किसी भी व्यवसाय के व्यक्ति का अभिनय करेगी और हम सबको बताना है कि वो कौन है।
हम्म।
ठीक है।
ठीक है।
दीदी मैं करती हूँ।
दीदी हम जान गए मंजू धोबी का अभिनय कर रही है।
हम्म?
हाँ दीदी।
बिल्कुल ठीक।
वाह, बहुत बढ़िया। अच्छा, तो अब आपने अपने आप करके देखा कि बिना शब्दों के भी हम अपनी बात कह सकते हैं।
हम्म।
अच्छा, तो फिर बताइए कि शब्दों की क्या आवश्यकता है?
नहीं दीदी कह तो सकते हैं पर भाषा के द्वारा हम अपनी बात और स्पष्ट तरह से कह पाते हैं। भाषा तो बहुत ज़रूरी है।
हाँ मंजू, ये तो बिल्कुल सही कहा आपने। भाषा के तो बहुत से लाभ हैं। भाषा से हम अपने विचारों का आदान-प्रदान भली भांति कर पाते हैं। अच्छा, और क्या लाभ हैं?
दीदी भाषा हमें सोचने और समस्या का हल करने में सहायक होती है।
हाँ, हम समस्या को भाषा के द्वारा हर पहलू से परख सकते हैं।
हम्म।
हम्म।
और दीदी हमें अपने अनुभवों को दोबारा याद करने में भी मदद करती है।
हाँ, आप सभी ने सही कहा। भाषा हमें अपने जीवन को सफल बनाने में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान देती है। हमारी सारी शिक्षा, चाहे कोई भी विषय ले लो, भाषा पर निर्भर है।
हाँ।
हम्म।
इसलिए भाषा में कुशलता बहुत अनिवार्य है।
जी।
अच्छा, ये बताइए, जब हम भाषा में कुशलता की बात करते हैं तो शुरू में हम कौन-कौन से कौशलों को सीखते हैं?
दीदी पढ़ना और लिखना।
देखो मधु, भाषा का विकास पढ़ने लिखने से नहीं शुरू होता।
अच्छा।
सबसे पहले बच्चा जब भाषा सीखता है ना, तो कैसे सीखता है?
हम्म।
अ,
हम्म।
कभी आपने सोचा है कि बंगाली बच्चा बंगला ही क्यों बोलता है, या तमिल परिवार का बच्चा शुरू से तमिल ही क्यों बोलता है?
दीदी बच्चा जो भाषा परिवार में शुरू से सुनेगा वही तो बोलेगा।
बिल्कुल ठीक। तो कोई भी भाषा सीखने के लिए उसको सबसे पहले सुनना बहुत आवश्यक है,
जी।
हम्म।
और यही सुनना भाषा विकास का सबसे पहला कौशल है।
हम्म।
सुनने के बाद बच्चा बोलता है। इस तरह सुनने बोलने का विकास साथ-साथ होता है और प्रारंभिक बाल अवस्था में हमें इन दोनों कौशलों पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है।
हम्म।
दीदी वो सुनना बोलना तो ठीक है परंतु पढ़ना और लिखना भी तो भाषा के कौशल है ना?
हाँ, भाषा के चार कौशल हैं: सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना।
जी।
हम्म।
लेकिन प्रारंभिक वर्षों में जब हम पूर्व प्राथमिक शिक्षा की बात करते हैं ना,
जी।
हम्म हम्म।
तब हम पढ़ने और लिखने के कौशल पर सीधा ध्यान न देकर अनेक अनुभवों द्वारा बच्चों को उन कौशलों के लिए तैयार करते हैं। प्राथमिक स्तर पर जाकर जब बच्चा पांच या छह वर्ष का होता है, तब उसे पढ़ना लिखना सिखाना चाहिए।
हम्म हम्म।
हम्म।
पर दीदी हम तो पूर्व प्राथमिक स्तर की चर्चा कर रहे थे। बालवाड़ी या आंगनवाड़ी में क्या पढ़ना लिखना नहीं सिखाएँगे?
नहीं मधु, पूर्व प्राथमिक शाला में हम बच्चों को सुनने की क्रियाएं, बोलने की क्रियाएं और पढ़ने की तैयारी तथा लिखने की तैयारी से संबंधित क्रियाएं कराते हैं।
हम्म।
अच्छा।
आइए हम ये अलग-अलग क्रियाएं करके देखें।
जी।
जी।
तो पहली क्रिया है सुनने की क्रिया।
हम्म।
आप लोग आंगनवाड़ी गए थे ना?
जी
जी।
जी।
दीदी।
अब कोई सुनने वाली क्रिया जो आपने देखी हो उसे बताइए।
दीदी कहानी सुनना?
बिल्कुल ठीक। तो कहानी कौन सुनाएगा?
हम सुनाते हैं दीदी।
ठीक है तो शुरू करो।
कहानी का नाम है शेर और खरगोश।
हम्म।
हम्म। जंगल में एक शेर था। वो उस जंगल का राजा था। वो रोज रोज जंगल के छोटे छोटे जानवरों को अपना शिकार बनाता था। सभी जानवर उस शेर राजा से बहुत भयभीत रहते थे। धीरे धीरे शेर बूढ़ा हो गया था और अब उसमें इतनी ताकत नहीं थी कि वो रोज रोज शिकार करने जाए। शेर के दिमाग में एक विचार आया। उसने जंगल के सभी जानवरों की एक सभा बुलाई। सभा में उसने कहा कि मैं रोज रोज तुम्हारा शिकार करने जाता हूँ और तुम सब परेशान होते हो। इसलिए ऐसा करते हैं कि तुम में से कोई एक रोज मेरे पास आया करे। सभी जानवरों के लिए दिन निश्चित कर दिया गया। राजा की बात सभी जानवरों को माननी पड़ी। उन्हें क्या मालूम कि इसमें राजा ने अपनी चालाकी दिखाई है। फिर तो रोज रोज एक एक जानवर शेर के पास जाता था। किसी दिन बिल्ली तो किसी दिन कुत्ते की बारी होती। इसी तरह एक दिन खरगोश की बारी आई। खरगोश के दिमाग में एक विचार आया। वो शेर के पास बहुत देर से पहुँचा। शेर भूख से परेशान था और गुफा के बाहर आकर खरगोश का इंतज़ार कर रहा था। खरगोश को देखकर वो चिल्लाया, तुम्हें इतनी देर कैसे हो गई? खरगोश ने बड़े भोले बनते हुए कहा, राजा जी, मैं तो बड़े चक्कर में पड़ गया था। मैं अपने घर से निकला तो रास्ते में कुआँ था। मुझे बहुत ज़ोर की प्यास लगी थी। मैंने कुएँ में झाँक कर देखा तो उसमें एक शेर दिखाई दिया। उसने गरजते हुए कहा कि मैं इस जंगल का राजा हूँ, तुम्हें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, तुमको मैं खाऊँगा। राजा जी, मैं तो बड़ी मुश्किल से पीछा छुड़ाकर यहाँ आया हूँ। शेर राजा इतना सुनकर गुस्से में आग बबूला होने लगा। तेज़ी से दहाड़ते हुए कहा, इस जंगल का मैं राजा हूँ, वो दूसरा शेर कौन है? चलो, मुझे उसके पास ले चलो। खरगोश ने कहा, जैसी आपकी आज्ञा हो। और वो शेर को कुएँ के पास ले आया। कुएँ के पास पहुंचकर खरगोश ने शेर को कुएँ में झाँक कर देखने के लिए कहा। शेर को पानी में अपनी परछाई दिखाई दी। उसे लगा उसकी परछाई ही दूसरा शेर है। उसने दहाड़ते हुए कहा, मैं इस जंगल का राजा हूँ, तुम कौन हो? कुएँ की दीवारों से टकराकर उसकी आवाज़ वापस आई, जिसे सुनकर शेर और भी गुस्से में बोला, मैं तुम्हें खा जाऊँगा। कुएँ से फिर आवाज़ आई, मैं तुम्हें खा जाऊँगा। शेर फिर बोला अच्छा रुको, मैं अभी आता हूँ। कहते हुए उसने कुएँ में छलांग लगा दी और खरगोश शेर की
दीदी कहानी मज़ा नहीं आया बिल्कुल अच्छी नहीं लगी।
कहानी में मज़ा नहीं आया बिल्कुल नहीं ना ना ना।
भाई देखो कहानी तो बहुत अच्छी है पर जरा सबके चेहरे तो देखो। इस तरह कहानी सुनाओगे तो बच्चे तो क्या बड़ों को भी बैठना मुश्किल हो जाएगा।
दीदी इसीलिए तो हमने कहानी पूरी नहीं सुनी। कहानी तो अलग ढंग से सुनानी चाहिए।
लेकिन दीदी कहानी तो कहानी है इसमें अलग क्या करना?
देखो भाई बच्चों को कहानी सुनाना भी एक कला है। बच्चों को छोटी मज़ेदार कहानियाँ सुनाएँ जिसमें सरल भाषा का प्रयोग करें। कहानी कहते समय आवाज़ में उतार चढ़ाव का होना भी बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
हम्म।
और सुनाने के बाद बच्चों से सवाल पूछें ताकि उनको कहानी याद हो जाए।
हम्म।
अच्छा तो अब कहानी का एक नमूना हो जाए?
हाँ दीदी हो जाए।
हो जाए हो जाए।
हो जाए?
हम्म।
तो लो सुनो।
ये कहानी सुनाने के लिए हमने भैया को बुलाया है।
अच्छा।
तो भैया शुरू कीजिए कहानी।
जी, ये कहानी जैसे मैं बच्चों को कक्षा में सुनाता हूँ, मैं कोशिश करता हूँ कि मैं वैसे ही यहाँ आपको बताऊँ।
जी।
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 एक जंगल में एक शेर रहता था। वो उस जंगल का राजा था।
हम्म।
राजा समझते हैं ना?
हम्म।
राजा था। वो रोज रोज जंगल के छोटे छोटे जानवरों को अपना शिकार बनाकर खा जाता।
अच्छा।
सभी जानवर शेर राजा से बहुत भयभीत रहते थे। धीरे धीरे शेर बूढ़ा होने लगा और अब उसमें इतनी ताकत नहीं थी कि वो रोज रोज शिकार करने जाए।
हम्म।
अब शेर के दिमाग में एक विचार आया। उसने जंगल के सभी जानवरों की एक सभा बुलवाई।
हम्म।
सभा में उसने कहा कि मैं रोज रोज तुम्हारा शिकार करने जाता हूँ और तुम सब बहुत परेशान होते हो। इसलिए ऐसा करते हैं कि तुम में से कोई एक रोज मेरे पास आ जाया करे।
हम्म।
सभी जानवरों के दिन मैं निश्चित कर देता हूँ।
हम्म।
बारी बारी से सभी जानवर आते रहे और मैं खाता रहूँगा। और हाँ, अगर कोई मेरी बात नहीं मानेगा तो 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 सबको खा जाऊँगा। शेर की ये बात सभी जानवरों को माननी पड़ी।
हम्म।
उन्हें क्या मालूम कि इसमें राजा ने अपनी चालाकी दिखाई है। फिर तो रोज एक एक जानवर शेर के पास जाता था।
हम्म।
किसी दिन बिल्ली मियाओ तो किसी दिन कुत्ते की बो बो बारी आती। इसी तरह एक दिन खरगोश की बारी आई।
हम्म।
अब खरगोश था चालाक, उसके दिमाग में एक विचार आया। वो शेर से बचना चाहता था।
हम्म।
बचे तो कैसे बचे?
हम्म।
इसलिए उसने क्या किया, वो शेर के पास बहुत ही देर से पहुँचा।
अच्छा।
शेर भूख से परेशान गुफा के बाहर चक्कर काट रहा था कि कब खरगोश आएगा, कब मैं उसे खाऊँगा।
हम्म।
जब खरगोश वहाँ पहुँचा तो शेर उसे देखकर चिल्लाकर बोला, तुमने इतनी देर कैसे लगाई खरगोश? खरगोश ने बड़े ही भोले बनते हुए कहा, राजा जी, मैं तो चक्कर में ही पड़ गया था। मैं तो अपने घर से ठीक वक्त पर निकला था। वो रास्ते में एक कुआँ था। मुझे बहुत ज़ोर की प्यास लगी थी। मैंने क्या किया? मैंने कुएँ में झाँक कर देखा तो तो उसमें एक और शेर दिखाई दिया मुझे।
अच्छा।
और उसने गरजते हुए कहा मैं इस जंगल का राजा हूँ। तुम्हें तुम्हें कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। तुमको मैं खाऊँगा। राजा जी मैं तो बहुत मुश्किल में फंस गया। फिर मैं बहुत मुश्किल से पीछा छुड़ा कर आप तक आया इसलिए देर हो गई इसलिए देर हो गई। शेर राजा ने इतना सुना तो गुस्से से आग बबूला हुआ और तेज़ी से दहाड़ते हुए कहा इस जंगल का राजा मैं हूँ। वो दूसरा शेर कौन है? चलो मुझे उसके पास अभी ले चलो। खरगोश ने कहा जैसी आपकी आज्ञा महाराज। और फिर वो खरगोश शेर को कुएँ के पास ले आया।
हम्म।
कुएँ के पास पहुंचकर खरगोश ने शेर से कहा महाराज इस इस कुएँ के अंदर है वो वो दू, दूसरा वाला शेर।
हम्म।
शेर ने कुएँ में झांका उसे वहाँ दिखाई दी अपनी ही परछाई।
हम्म।
शेर ने समझा ओ तो यही है वो दूसरा शेर। शेर ने उसे डराने के लिए कहा ओ दूसरे शेर मैं इस जंगल का राजा हूँ तुम कौन हो?
हम्म।
कुएँ की दीवारों से टकराकर उसकी अपनी ही आवाज़ उसे सुनाई दी
ओ।
हम्म।
और उस आवाज़ में भी यही कहा गया था मैं जंगल का राजा हूँ तुम कौन हो? ये सुनकर शेर ने समझा कि दूसरा वो जो नीचे पानी में शेर दिखाई दे रहा है वो उसे ललकार रहा है।
हम्म।
बस फिर शेर ने कहा मैं जंगल का राजा हूँ तुम्हें खा जाऊँगा।
हम्म।
अब यही आवाज़ फिर गूंजी। अंदर से आवाज़ आई मैं जंगल का राजा हूँ मैं खा जाऊँगा मैं खा जाऊँगा मैं खा जाऊँगा।
शेर ने फिर सुना अच्छा तुम मुझे खाओगे, मैं मैं अभी तुम्हें बताता हूँ। ये कहते हुए शेर ने कुएँ में छलांग लगा दी। और इसके बाद क्या हुआ? निश्चित रूप से शेर कुएँ में डूबकर मर गया।
डूब गया।
और फिर इस बात पर सभी जानवरों ने खरगोश की अकलमंदी की तारीफ़ की और फिर उसके बाद खूब जश्न मनाया।
जश्न मनाया। भाई भैया आपने तो बहुत अच्छी तरह कहानी सुनाई बहुत मज़ा आया ना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। मैं अब आज्ञा चाहूँगा।
जी। तो ये तो हुई सुनने की एक क्रिया।
हम्म।
हम्म।
अब दूसरी कोई सुनने की क्रिया जो आपने देखी हो वो बताइए।
दीदी आज की ताज़ा खबर?
ठीक इस क्रिया में क्या हो रहा था?
प्रत्येक बच्चा खड़ा होकर कोई ना कोई घटना जो उसके साथ घटी हो दूसरे बच्चों के सामने कहता है।
हम्म।
हाँ इसके साथ एक और मज़ेदार सुनने की क्रिया है ध्यान।
हम्म।
हम्म।
हम्म
इसमें सारे बच्चे आँखें बंद करके वातावरण की विभिन्न आवाजों को ध्यान से सुनकर बाद में पूछने पर बताएँगे।
जी।
इसे भी क्यों ना करें दीदी?
ठीक है, आप सब बैठ जाइए और अब आँखें बंद कर लीजिए और ध्यान से सुनिए।
जी।
हम्म जी।
अच्छा, अब आप लोग आँखें खोलिए और बताइए कि आपने क्या सुना।
बिल्ली की आवाज़ दीदी?
हाँ।
हम्म
आ, पानी उड़ेलना
हम्म
चुटकी की आवाज़।
ताली की आवाज़।
हम्म
और कुत्ते की आवाज़।
हाँ हाँ
शाबाश।
दीदी हाथी की आवाज़ भी तो थी।
हाँ बिल्कुल ठीक। अच्छा ऐसा ही एक और खेल है साउंड बॉक्स।
हम्म।
हम्म।
आ, ये क्या देख रहे हैं आप लोग?
हम्म दीदी दो डिब्बे हैं।
हाँ।
हाँ इन डिब्बों में छोटे पत्थर हैं। अब आप लोग बताएँ कि किस डिब्बे में से तेज आवाज़ आ रही है और किसमें से धीमी।
हम्म।
हम्म
ठीक है?
जी।
हम्म हम्म हम्म।
पहले डिब्बे से तेज है और दूसरे से धीमी।
हम्म अब बताओ किसमें ज़्यादा छोटे पत्थर हैं?
पहले में।
शाबाश। इसी तरह आप लोग दो से ज़्यादा डिब्बे ले सकते हैं और अलग-अलग संख्या के पत्थर या बालू रख सकते हैं।
हम्म।
जी।
हम्म जी।
हाँ ये तो थी सुनने की क्रिया।
हम्म।
अब बारी है बोलने की क्रिया की।
हम्म।
हम्म।
चलो जल्दी से बताओ इसकी क्रिया।
अ, दीदी वो आलू भालू वाली?
ओह, वो क्रिया है शब्द लयात्मक। चलो ये खेल भी करके देखते हैं।
जी।
ठीक है?
जी हाँ।
जी दीदी।
क्रिया तो आती है ना आप सबको?
हाँ दीदी।
हाँ हाँ दीदी।
हम्म।
पहला बच्चा कोई भी लयात्मक शब्द बोलेगा उसके बाद वाला बच्चा दूसरा शब्द बोलेगा
हम्म।
हम्म।
जिसकी लय पहले वाले शब्द से मिलती हो।
जी।
हम्म तो शुरू करें।
जी।
जी दीदी।
हाँ जी हाँ।
आलू।
चालू।
भालू।
कालू।
बालू।
बस बस बस। इस क्रिया में बच्चे शुरू में तो निरर्थक शब्द कहेंगे परंतु धीरे-धीरे वो ठीक शब्द भी कहना सीख जाएँगे। भाई ऐसा करने से क्या होगा?
बोलना सीखेंगे।
हाँ वो तो है ही पर बोलने के लिए शब्द भी तो चाहिए। ये क्रिया शब्द संग्रह को बढ़ाती है।
दीदी और आंगनवाड़ी में अध्यापिका बच्चों को चित्र दिखा रही थी और बच्चे चित्र को देखकर उसके बारे में बोल रहे थे।
हम्म।
हम्म।
हाँ अध्यापिका ने उन्हें कुत्ते का चित्र दिखाया था और बच्चे कुत्ते के बारे में बोल रहे थे।
जी।
हम्म।
इससे भी बच्चा वाक्यों में बोलना सीखता है और उसका शब्द संग्रह भी बढ़ता है।
अच्छा दीदी अब कौन से कौशल की क्रिया बतानी है आपको?
अब पढ़ने की तैयारी की क्रिया।
जी।
हम्म।
हम्म।
अच्छा बताओ तो पढ़ने के लिए क्या आना ज़रूरी है?
अक्षर ज्ञान।
हाँ परंतु हम पढ़ने की तैयारी में दृष्टि को प्रयोग में लाते हैं
हम्म।
हम्म।
है ना?
जी।
इसलिए पढ़ने की तैयारी में हमें देखकर वस्तुओं में अंतर करना आना चाहिए।
जी।
हम्म।
पर दीदी ये बाद में पढ़ने में कैसे सहायक है?
इस कौशल को हम दृष्टि विभेदीकरण कहते हैं
जी।
जी।
और इसके द्वारा ही बाद में बच्चा वर्णों में अंतर को समझ पाता है।
हम्म।
हम्म
अब इसकी कोई क्रिया बताओ तो जो आपने देखी हो।
दीदी अध्यापिका कुछ बच्चों को आकार दिखा रही थी।
हम्म।
आ, समझ में नहीं आया हमें।
अच्छा तो क्रिया मैं आपको बताती हूँ।
हम्म।
आप साथ-साथ बनाते जाएँ, ठीक है?
जी हाँ।
हम्म ठीक है।
आप लोगों के पास वो जो लंबा गत्ता है ना,
हम्म हम्म।
हाँ जी।
जी हाँ।
उसमें चार आकार बना लें।
हम्म हम्म।
हम्म।
ना? जैसे गोल, त्रिकोण,
हम्म।
हाँ हाँ।
हम्म।
चौकोर और स्टार।
हाँ।
जी।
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 हम्म? अब अलग से एक कार्ड पर स्टार बना लें और बच्चों से पूछें कि स्टार जैसा चित्र गत्ते पर ढूंढ कर बताएँ।
हम्म। हम्म हम्म।
इसी तरह आप चार ग्लास गत्ते में बनाएँ और बीच में एक बोतल बना दें
अच्छा।
हम्म।
और बच्चे से अलग चीज़ को ढूंढ कर बताने को कहें।
दीदी अब समझ में आया कि इससे बच्चा देखकर अंतर समझेगा।
हम्म बिल्कुल। इसी तरह बच्चे को पढ़ने की तैयारी में ध्वनि में फ़र्क करना भी आना चाहिए।
हम्म।
इसे ध्वनि विभेदीकरण कहते हैं। अब इसकी क्रिया कौन बताएगा?
दीदी वो जिस क्रिया में बच्चे अंताक्षरी की तरह खेल रहे थे वही ना?
हाँ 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 दीदी।
हाँ <laughs> चलो हम भी खेलते हैं।
अच्छा।
हम्म मैं एक शब्द कहूँगी जैसे कल।
जी।
हम्म।
जी।
मेरे बाद जो होगा वो ल से दूसरा शब्द बोलेगा।
ठीक।
ल से अच्छा हाँ।
ठीक है? और उसके बाद जो होगा वो अपने से पहले व्यक्ति ने जो शब्द कहा होगा ना उसकी आखिरी आवाज़ से शब्द कहेगा।
हम्म हम्म।
हम्म।
जी।
ठीक है।
अच्छा तो शुरू करें?
हाँ।
जी।
मन मन।
हम्म, न से अ, नल।
हाँ।
ल ल ला से लग।
हाँ हाँ।
आ, गा से गम।
हम्म।
अ, गमला।
नहीं नहीं ये तो गलत है। आपको तो म से बोलना है।
अ, हाँ दीदी तो म से मत।
हाँ ये ठीक है। देखो इससे बच्चे आवाजों में भेद करना सीखते हैं। इसी तरह से आप कार्ड पर तीन चित्र जिनकी प्रथम या मध्यम या फिर अंतिम ध्वनि समान हो बनाएँ और एक चित्र भिन्न ध्वनि या आवाज़ वाला बनाएँ
हम्म।
हम्म।
जैसे कमल, कलम, कान।
जी।
जी।
हम्म ये क ध्वनि से प्रारंभ होने वाले शब्द हैं।
हम्म।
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 अब इन्हीं चित्रों में च ध्वनि से प्रारंभ होने वाला कोई चित्र बना दें जैसे चम्मच
हम्म।
जी।
जी।
और बच्चे को अलग ध्वनि वाली वस्तु बताने को कहें।
दीदी ये तो बच्चों को करवाने में बहुत मज़ा आएगा।
हाँ दीदी।
हाँ वो तो है ही। अब है आखिरी पढ़ने की तैयारी का कौशल।
हम्म।
हम्म।
दृष्टि ध्वनि साहचर्य यानी ध्वनियों को वस्तुओं के साथ जोड़ना। अच्छा इसकी क्रिया?
आ,
वो तो पता नहीं
नहीं पता
नहीं पता दीदी।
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 हाँ।
<laughs> देखिए इसके लिए आप तीन वस्तुओं के चित्र जिनकी शुरू की ध्वनि एक हो बना लें।
हम्म।
जी।
अच्छा।
हम्म उनमें से दो चित्रों को एक मोटे कागज़ पर चिपका दें और तीसरे चित्र को और चित्रों में मिला दें।
हम्म।
अब बच्चे को कहें कि चिपके हुए चित्रों वाली प्रथम ध्वनि के चित्र को ढूंढ कर चिपकाए।
दीदी क्या इस कौशल का कोई खेल है?
हाँ है, खेल का नाम है दौड़ो और लाओ। इसमें बच्चों को दो पंक्ति में खड़ा करें और बीच में गोला बनाएँ।
जी।
उसमें पत्ती, फूल, पत्थर आदि रख दें।
जी।
जी।
अध्यापिका द्वारा गोले में रखी किसी भी वस्तु का नाम लेने पर दोनों पंक्तियों से एक-एक बच्चा आकर उस वस्तु को लेने की कोशिश करेगा।
हम्म।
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 जी।
जो ले जाएगा उसकी टीम को अंक मिलेंगे। समझ गए ना?
हाँ जी।
<laughs> जी दीदी।
अच्छा आप जरा बताओ तो इससे क्या होगा?
दीदी इससे बच्चा शब्द को सुनकर उस वस्तु को उठाकर लाएगा।
हाँ।
बिल्कुल तो यही है दृष्टि ध्वनि साहचर्य।
हम्म।
अब कौन सा कौशल रह गया?
वो लिखने की तैयारी दीदी।
हाँ, इस कौशल की क्या क्रिया देखी थी?
आ, लिखने जैसा तो कुछ नहीं कराया।
हाँ।
अरे भाई, लिखना नहीं, लिखने की तैयारी। इसमें आपने देखा था बच्चे बिंदुओं को जोड़ रहे थे।
हम्म हम्म। हाँ दीदी।
हाँ दीदी।
इसकी अन्य क्रियाएँ हैं रंग भरवाना, ट्रेस करना आदि।
हम्म।
हम्म।
इन क्रियाओं के द्वारा बच्चे को लिखने के लिए जो संतुलन चाहिए वो बच्चा अभ्यास से सीख जाता है।
हम्म।
दीदी आपने जो क्रियाएँ बताई हैं अब हम अपने बच्चों को करवाएँगे।
तभी तो आपको ये सिखाई हैं, जितनी अधिक क्रियाएँ आप कराएँगे उतनी ही बच्चों को अपनी भाषाई कौशल का विकास करने में मदद मिलेगी।
जी।
इन अनुभवों के साथ कई ऐसे कारक होते हैं जिनका बच्चों के भाषा विकास पर प्रभाव होता है, जैसे बच्चे का जन्म क्रम।
हम्म।
अगर बच्चे का जन्म क्रम प्रथम है तो उसका बड़ों से ज्यादा संपर्क रहेगा, इस कारण उसका भाषा विकास अच्छा होगा।
हम्म।
हम्म।
और बच्चा बीच का है तो उसका संपर्क अपने भाई बहन से ज्यादा होगा, तो क्या होगा?
हम्म। दीदी भाषा विकास उतना अच्छा नहीं होगा।
हो सकता है ऐसा हो, परंतु यहाँ सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि माता-पिता को शुद्ध भाषा में बोलना चाहिए।
हम्म।
जी।
इसके अलावा दूसरा कारक है, अगर घर का माहौल बहुत सख्त है तो भी बच्चे का भाषा विकास उतना अच्छा नहीं होगा, क्योंकि उसका दूसरों से ज्यादा संपर्क नहीं होगा।
हम्म। दीदी फिर तो जो बच्चे दूसरों से ज़्यादा बातचीत करें, मिले, उनका भाषा विकास अच्छा होगा।
बिल्कुल, भाषा का विकास अच्छा हो इसलिए बड़ों को चाहिए कि वो शुद्ध भाषा बोलें, बच्चे से बातचीत करें, बच्चे को अन्य बच्चों के साथ खेलने दें,
जी। हम्म।
हम्म।
उन्हें खिलौने दें और बच्चों को बाहर घुमाने ले जाएँ।
हम्म।
पर दीदी
इसके अलावा भी कोई कारक है क्या?
हाँ, सामाजिक वर्ग। मध्यवर्गीय परिवार में सदस्य शुद्ध भाषा प्रयोग में लाते हैं, इसलिए उनके बच्चों की भाषा अच्छी तरह से विकसित होती है।
जी। हम्म।
हम्म।
परंतु निम्न वर्गीय परिवार में सदस्य सही भाषा का प्रयोग नहीं करते।
हम्म।
इसके साथ ही जुड़ा है दूसरा कारक, शिक्षा का स्तर। ये पाया जाता है कि पढ़े लिखे सदस्यों के परिवार में बच्चों का भाषाई विकास अच्छा होता है।
हम्म।
पर दीदी बच्चे हकलाते भी तो हैं।
हाँ।
हाँ, हकलाना बोलने की समस्या है। इसमें बच्चा शब्दों के बोलने पर नियंत्रण नहीं कर पाता।
हम्म।
बच्चा जितनी साफ सुंदर भाषा सुनेगा और वैसी ही भाषा बोलने के लिए प्रोत्साहित होगा तो उसका भाषाई विकास निश्चित रूप से अच्छा होगा।
हम्म।
घर के और बाहर के वातावरण का भी बच्चे के भाषा विकास पर काफी प्रभाव पड़ता है। और हाँ, बच्चों में मानसिक तनाव के कारण भी भाषा विकास प्रभावित हो सकता है।
इसे कैसे ठीक किया जा सकता है दीदी?
भाई, इसके लिए बच्चों का ध्यान बार-बार उसके हकलाने पर आकर्षित नहीं करवाना चाहिए, क्योंकि इससे उसमें तनाव उत्पन्न हो जाएगा।
हम्म।
बच्चे को आराम से बात करना सिखाएँ और आप भी उसकी बात ध्यान से सुनें।
और दीदी तुतलाना भी तो एक समस्या है।
हाँ, शुरू में बच्चे जब कोई शब्द गलत बोलते हैं ना, तो माता-पिता उसको सही ना बोलकर बल्कि खुश होते हैं।
हम्म।
जैसे मतलब का मतलन बोलना।
हम्म हम्म।
अगर घर के बड़े बच्चे के गलत शब्द को धीरे-धीरे से सही बोलना सिखाएँगे तो ये समस्या स्वयं ही समाप्त हो जाएगी।
हम्म। दीदी आपने आज हमें बहुत सारी जानकारी दी।
जी।
हाँ दीदी।
देखा ना, भाषा की वजह से आप लोग कितनी ज्ञानवर्धक जानकारी पा सके हैं।
भाई यही तो भाषा का कमाल है।
हाँ। अच्छा भाई, अब कमाल तो बहुत कर लिया, यही कमाल अब अपनी आंगनवाड़ी में करके दिखाओ तो जाने।
अच्छा दीदी नमस्ते।
अच्छा दीदी नमस्ते।
नमस्ते नमस्ते।
अभी आप सुन रहे थे कार्यक्रम Teen Se Chheh Varsh Ke Bachhon Main भाषा का विकास। आलेख शोभा लक्ष्मी साहू, विषय संयोजन कांता सेठ, विषय विशेषज्ञ डॉक्टर मीरा चौधरी, परियोजना संचालन प्रोफेसर विनीता कौल, कलाकार सविता बजाज, मंजू मैनी, सुनीति कोहली, गीता वर्मा एवं सुषमा कौशिक, ध्वनियांकन दीपक पांडे, निर्माण सहयोग दाऊदयाल चतुर्वेदी, ध्वनि कार्यक्रम निर्देशन प्रभुदयाल खट्टर तथा निर्माण केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान NCERT नई दिल्ली।